हम्म, बताइए आज आप विरोध दर्ज करा रहे हैं महिला दिवस पर किस तरह का विरोध है आपका?
सर, मैं आपको पहले तो अपना परिचय दे दूँ। हम लोग बूंदी ज़िले की आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएँ हैं। आज महिला दिवस है, जो पूरे विश्व में बहुत धूमधाम से मनाया जा रहा है, भारत देश में, समस्त में। लेकिन ऐसे ऐसे महिला दिवस को मनाने का क्या फ़ायदा जब महिलाओं की कोई सुनवाई नहीं है। हम आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएँ सालों से सरकार को अपनी सेवा दे रही हैं, सालों से, और झोली फैला फैला के हम उनके कभी राज्य पे जाते हैं, कभी केंद्र पर जाते हैं, कभी प्रधानमंत्री जी के सामने, कभी मुख्यमंत्री के सामने जाते हैं, ये झोली फैलाते हैं। हमें हमारा हक चाहिए, लेकिन हमारी कोई नहीं सुनता है। तरह तरह के काम, ये वो, स्कूलों में शिफ्टिंग सब करवाया जा रहा है, लेकिन आज महिला दिवस पे जो इन लोगों ने महानरेगा के महानरेगा कर्मियों को जो इन्होंने नियमित किया, और ऐसे कारण कि नौ नौ साल से ये लोग काम कर रहे हैं, तो मैं सरकार को बताना चाहती हूँ कि उनकी आँखें बंद हैं क्या? हम लोग तो 25 25 30 30 32 32 सालों से आंगनबाड़ी कार्यकर्ता होकर के अपनी सेवाएँ दे रहे हैं। हमारा कोई औचित्य नहीं, हमारा कोई मोल नहीं, हम नियमित नहीं है, हम लोग कोई काम नहीं करते हैं। सरकार हर काम हमसे चाहती है, पंचायत हर काम हमसे चाहती है, नरेगा के काम हमसे, सब तरह के काम हमसे कराए जाते हैं। लेकिन जब हर हर साल झोली फैला के कभी राज्य के पास जा रहे हैं, मुख्यमंत्री जी हमें परमानेंट कर दो, अब प्रधानमंत्री जी हमें परमानेंट कर दो, पर हमारी कोई सुनवाई नहीं है ऐसा।
प्रधानमंत्री जी परमानेंट कर दो कोई भी नहीं सुनता।
और
रिटायरमेंट हो गई कुछ भी नहीं है सभी को सभी को दे रखा है भाई चालीस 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 साल तक के दे रहे हैं।
जो जो है, और प्रधानमंत्री जी, भाई मोदी जी जो भी है, मैं मैं ये अपना कहना चाहती हूँ कि आपने प्रधानमंत्री श्रम धन योजना जिसने बनाई, क्या उसको एक बार भी ख्याल नहीं आया कि 40 से ऊपर वाली बहनों का क्या होगा? है, उन, उनको ख्याल नहीं आया कि हम लोग भी तो रिटायर्ड होंगे। सालों से सेवा दे रहे हैं, दो सौ साठ रुपए में नौकरी शुरू करी थी, पांच सौ रुपए में नौकरी शुरू करी, और आज जाकर के जब परमानेंट पेंशन देने की बारी आई तो आपने उम्र सीमा तय कर दी। इतना दोहरीकरण, और आप मना रहे हो महिला सशक्तिकरण दिवस। नहीं, मैं विरोध करती हूँ, मैं अपने समस्त समस्त बहनों की तरफ से इस महिला दिवस का विरोध करती हूँ। ये दोहरी नीति सरकार अपनाना छोड़ दे, और जो हम लोगों को मांगने जाओ तो बोलते हैं मानदेय कर्मचारियों, एक ये जो मानदेय की लॉलीपॉप दे रखी है ना इस सरकार ने, इस लॉलीपॉप को उतार के फेंकने में हमें जरा भी देर नहीं लगेगी। हम हमारी सेवाएँ बंद करेंगे तो अगर कर देंगे तो सरकार को लगेगा कि हम विरोध कर रहे हैं। हम इतने दिन से, इतने सालों से हम सरकार से सिर्फ झोली फैलाते हैं। अरे माए हैं हम, माँ है, माओ का तो बच्चे सुनते हैं, पर ये कैसी सरकार है? और सरकारें पहले भी आई ना उन्होंने सुनी, ना उम्मीद थी ये सरकार सुनेगी। हमारे सरकार हमसे है, मैं आप लोगों को कहना चाहती हूँ, सरकार हमसे है, हम सरकार से नहीं है।
हम सरकार से नहीं है।
हम चाहेंगे जिस दिन अगर नारी एक हो गई और जिस दिन नारी ने ठान लिया, और उस दिन सरकार भी पलट जाएगी और राज्य भी पलट जाएँगे, सब पलट जाएगा। लेकिन हम सोचते हैं ये कि हमारा मन जो होता है ना मोम की तरह होता है। मैं मुख्यमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी को कहना चाहूंगी कि हम माओ के परीक्षा मत लो, हमारी सब्र की अब टूटता जा रहा है इम्तिहान और हम लोग बहुत दुखी हो गए हैं मुख्यमंत्री साहब, महोदय साहब, हम बहुत दुखी हो गए हैं। आप लोगों ने हमारे साथ ये जो छल किया है, हमारे से हमारे बाद जो योजनाएँ आई, आपने उनको परमानेंट कर दिया।
ये सही नहीं है।
मुख्यमंत्री साहब, ये हमें कहीं मंजूर नहीं है। हम विरोध करते हैं, इस महिला दिवस का विरोध करते हैं। ये दोहरी नीति अपनाना छोड़ दो, बहुत बहुत ही बुरा हो जाएगा। और आज मैं मीडिया के माध्यम से और अपनी सभी बहनों के सहयोग से और सामर्थ्य से मैं ये बताती हूँ कि हम अब ऐसी रणनीति बनाएँगे, हम ऐसी रणनीति बनाएँगे कि सरकार कहती है ना, सेवाएँ सेवाएँ बंद भी करी जाती है, सेवाएँ सारी बंद हो जाएगी।
सेवाएँ बंद हो जाएगी सारी।
पंचायत हमसे काम करवाए, स्कूल हमसे काम करवाए, मेडिकल हमसे काम करवाए, और
एक भी काम नहीं होगा, सारे काम का
जिला लेवल पे कोई प्रदर्शन हो तो वो तो
कोई प्र तुम्हारी सरकार हम हम हमसे है, हम माए हैं, हम आपके सामने झोली फैला फैला के आए। इतनी बार हमने जयपुर में आके धरने किए, हर सरकार के सामने, किसी सरकार ने सुनाई नहीं करी। एक उम्मीद थी और घोषणा पत्र में लिखा
जी ने गारंटियाँ दी, दस गारंटी में से एक गारंटी हमारी थी कि प्रत्येक आंगनबाड़ी कार्यकर्ता का मानदेय तेरह हजार, सहायिका का साढ़े छः हजार, लेकिन एक उसका केवल दस परसेंट दिया। एक छोटी सी वो चॉकलेट पकड़ा दी कि भाई चलो ठीक है आपका बढ़ गया। क्या होता है सर इससे? दस परसेंट से कुछ भी नहीं होता है, घर भी नहीं चलते, गरीब लोगों के घर भी नहीं है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता जितनी भी है वो सब अभी सब मध्यम वर्ग से है, सभी का इन्हीं से चल रहा है। ऐसा नहीं है कि भाई कोई पैसे वाली है या कोई धन दौलत वाली है, सब इसी पे आधारित है। अगर सभी के पास पैसा होता तो कोई भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की नौकरी नहीं करता। आज ही नरेगा को उन्होंने नौ साल में परमानेंट कर दिया। हम इतने सालों से काम करते आ रहे हैं, हमें हर जगह बुलाया जाता है, हर जगह हम लोग काम करते हैं, हर प्रकार के हमारे को कह रहे थे कि तुम ये सर्वे करो, वो करो, वो करो, हर प्रकार का हम के हमें काम कराते हैं। एक बिल्कुल एक भेड़ बकरी की तरह हमारे को वहाँ ले जाकर खड़ा कर देते हैं। क्या मतलब है, हमारे को कुछ भी नहीं मिलता उसका। ऐसी सरकार का क्या फायदा है कि जो हमारी सुनवाई नहीं कर रही है।
और
सरकार ने बराबर का हक तो दे रखा है महिलाओं को।
हाँ नहीं कहती कहती है फिफ्टी परसेंट आरक्षण, फिफ्टी परसेंट आरक्षण।
कोई बराबर का हक नहीं है सर, कहाँ है? कहती है दिया क्या है?
अरे ये होता है फिफ्टी परसेंट आरक्षण। मनरेगा परमानेंट हो गई, हमारे बाद वाली योजनाएँ परमानेंट हो रही है। हम लोगों को भाई मानदेय कर्मचारी, अरे नहीं चाहिए हमें मानदेय, हमें तो तनख्वाह चाहिए, हमें हमारा हक चाहिए पूरा, और हक लेके रहेंगे। शिव जब मुसीबत में पड़े थे, आज महाशिवरात्रि का दिन है और मैं भग-, सरकार को कहना चाहती हूँ, शिव जब मुसीबत में पड़े थे उनको शक्ति ने बचाया था, और ये आज मात्र शक्ति खड़ी है एक औरत के रूप में आपके सामने। और जिस दिन हमने अपनी शक्ति दिखा दी, सरकारों के सब डोल जाएँगे, लेकिन एक माँ का दिल रखते हैं, यहाँ सीने में मोम है हमारे, हम सोचते हैं कि नहीं नहीं आज नहीं कल नहीं, उम्मीद सब्र, अरे कहाँ तक उम्मीद करें, अब तो उम्मीद का बाँध ही बिल्कुल टूट गया। आप लोगों ने ये कह के कि नौ नौ साल में परमानेंट हो गए हैं, और हम लोग नियमित, अरे भाई हम भी तो नियमित हो सकते हैं। ऐसी कौन सी योजना है जिसके थ्रू हम नियमित नहीं हो सकते? हमें ऐसी योजना में क्यों बाँध रखा है? और स्कूलों में डाल दिया जी आंगनबाड़ियां, अब आंगनबाड़ी पहली दूसरी क्लास को पढ़ाएगी, सब करेगी आंगनबाड़ी, तो फिर आंगनबाड़ी को क्या सिर्फ एक मानदेय है और सेवा, और कह देते हैं सेवा दे रहे हो, सेवा दे रहे हो। अरे क्यों लगाया था ऐसी योजना में जिसका कोई विकल्प ही नहीं था दूसरा?
मैं आप, मैं फिर कह रही हूँ, आज बहुत बड़ा दिन है, महाशिवरात्रि का दिन है और मैं भगवान भोले की सौगंध खा के कह रही हूँ, अगर सरकार ने सभी बहनों की तरफ़ से, अगर सरकार ने हमारी नई सुनवाई करी तो हम ऐसी रणनीति बनाएँगे कि उनकी ये महिला बाल विकास वाली सेवा जो हमारे थ्रू लेते हैं ये लोग, वो सब बंद हो जाएगी।
सब बंद हो जाएगी।
एक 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 आंगनबाड़ी बंद होएगी। अरे आप लोगों ने हमें, हम जानते हैं सरकार ने क्या कर रखा है, तरह तरह के मजदूर यूनियन बना के हमें टुकड़ों में बांट दिया, क्योंकि फूट डलो शासन करो की नीति अंग्रेज़ दे गए और इन्होंने कह दिया उसका पल्लू पकड़ के चलते हैं, हमारे में फूट डालते हैं। लेकिन अब समय आ गया है, माए जब एक होएँगी, औरत जब एक होएगी तो उस दिन सब देखेंगे कि सरकार कैसे डोलती है। कोई कोई सुनवाई नहीं किसी तरह की। सब
सरकार के द्वारा महिलाओं के विकास के प्रयास तो किए जा रहे हैं।
कैसे प्रयास आपके सामने प्रयास देख रहे हैं। आज अगर प्रयास ही किए जाते तो मैं झोली क्यों, मैं मैं झोली क्यों फैलाती?
महिलाओं के विकास, महिलाओं के विकास हो रहे हैं वो भी हमारे द्वारा ही होते हैं महिलाओं के भी।
हा? और जो होते हैं वो भी महिला बाल विकास, महिला बाल विकास का अधिकारी नहीं जाता है फ़ील्ड में, हम आंगनवाड़ी कार्यकर्ता जाती है फ़ील्ड में, वहाँ जाके एक एक चीज़ का लेती है और उसको सेवा सेवा सेवा।
वो भी सब हम लोगों को देते हैं महिलाओं के विकास के लिए। मैं यहाँ कार्यकर्ता ही जाती है।
अरे करा ली ना, कितनी सेवा कराओगे, अब सेवा का मान तो ढंग से दे दो।
सारे सारे काम ही आंगनबाड़ी वर्कर कर रहे हैं।
महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण भी दे दिया हर हर क्षेत्र में।
देखिए आप किसके क्षेत्र में दे दिया, देखो आप, आप आरक्षण दिया होता तो नरेगा से पहले उनको ये देखना था कि योजनाएँ जो पुरानी योजनाएँ चल रही हैं पहले उनको परमानेंट किया जाए।
किस किस क्षेत्र में दिया? कुछ भी नहीं है। नहीं, अगर पचास परसेंट का अगर आरक्षण देते तो भी चालीस प्लस वाली के लिए पेंशन क्यों लागू करी?
हाँ?
चालीस प्लस के ऊपर भी करते हैं ना, चालीस वाली तक ही क्यों नियमित रखी इन्होंने?
क्यों? क्योंकि इनको 20 साल मिलेंगे उनकी तनख्वाह से पैसा काटने के लिए और हमारे पास कम समय रह गया इसलिए हमारे से पैसा नहीं काट सकते।
हाँ?
अरे
सरकार की तरफ से नारी बंधन योजना भी चलाई जा रही है।
नहीं तो योजनाएँ चलाना ही तो है।
वो सब उसी के लिए।
आप वैकल्पिक, आप जमीनी स्तर पे देखो उन योजनाओं को,
सर, उन उन योजनाओं को अंजाम भी तो हम लोग ही देते हैं।
सब अंजाम हम देते हैं।
सारे काम योजनाएँ तो हम लोग ही तो हमारे ऊपर आके लागू हो जाती है और हम लोग ही उनको चलाते हैं।
ऐसी महिला महिला और बाल से बच्चे से संबंधित ऐसी कौन सी योजना है जो हमारे बिना चला लेते हैं सरकार?
अभी अपन लोग ही तो करते हैं सारी।
नहीं चला सकती, नहीं चला सकती सरकार हमारे बिना कोई भी योजना। लेकिन उस मान का कोई दे नहीं है, कुछ भी नहीं है। बहुत बहुत दुखी स्थिति हो गई है। आज महिला दिवस मना रहे हैं ज़ोर शोर से, हाँ भाई मुख्यमंत्री साहब सब, लेकिन क्यों इतनी दोहरी नीति, क्यों दिखावा करती है हर सरकार, दिखावा करती है। हम उम्मीद बाँध के रखते हैं घोषणा पत्र में तेरह हज़ार तनख्वाह दी जाएगी और करा क्या दस परसेंट, और दस परसेंट का भी आपको असलियत बता दूँ, तनख्वाह आती है हमारी दो, उसमें एक केंद्र देता है और एक राज्य देता है, चार चार कुछ करके हमारी तनख्वाह आती है, उसका दस परसेंट राज्य ने बढ़ाया मात्र चार सौ रुपए, चार सौ रुपए बढ़ाए मात्र हमारे चार सौ रुपए बढ़ाए वो।
चार सौ पचास रुपए साढ़े चार सौ।
और लोगों ने देखा इनकी साढ़े चार सौ, इनकी इनकी बढ़िया भैया टेन परसेंट आंगनबाड़ी।
राज्य सरकार का विरोध कर रहे हो केंद्र सरकार का?
हम दोनों सरकारों का विरोध कर रहे हैं, हम तो राज्य का भी कर रहे हैं, केंद्र का भी कर रहे हैं।
दोनों का ही कर रहे हैं। दोनों ही कर रहे हैं। केंद्र का भी कर रहे हैं, केंद्र भी कुछ नहीं कर रही है।
नहीं चाहिए ऐसी सरकार, नहीं चाहिए, कोई भी नहीं चाहिए हमें तो। हमें तो हम तो अब अपनी शक्ति दिखानी है हमें तो। इसलिए आज मैं आप लोग मीडिया के थ्रू सरकार को एक तरह की अपनी बहनों के थ्रू चेतावनी देने जा रही हूँ कि अभी भी अभी भी समय है। नरेगा को आपने किया, बहुत खुशी की बात है, वो भी हमारे भाई बनते, उसमें भी हमारी बहनें थी, बहुत खुशी की बात है, उनको भी बधाई हो, लेकिन हमें तो करना ही है उनको।
हमें भी करो। हाँ।
हम
आपने आपकी मांगों को लेकर ज्ञापन वगैरह दे चुके हैं, आगे किस प्रकार का आंदोलन रहेगा?
हर हर बार हर महीने कोई ना कोई ज्ञापन, हर महीने कोई ना कोई ज्ञापन दिया जाता है और ये सोच के कि भाई सरकार सुनेगी सुनेगी, पर नौ साल में नियमितकरण हर हम और क्या दो सौ साठ रुपए में और पाँच सौ रुपए में नौकरी सेवा शुरू करी थी, उम्र ही पूरी बिता दी हमने तो इस आंगनबाड़ी में, और पाँच घंटे की नौकरी करने के बाद दूसरी कोई अन्य नौकरी पे भी नहीं जा पाते। पाँच घंटे हमारे जो ले लिए जाते हैं, कोई काम, उसके बाद ऑनलाइन काम करो, पाँच घंटे की नौकरी करके आओ तो ऑनलाइन उनकी तरह तरह के ऐप चलाओ गवर्नमेंट के। और दूसरा ना किसी
पाँच घंटे की नौकरी करने के बाद में भी फ़ोन करके बुला लिया जाता है कि भाई वहाँ जाना है आपको। कोई समय कोई समय पाबंद नहीं है कि भाई हमें कहाँ पर जाना है, कब जाना है।
आपका नाम बता दो।
आप, मेरा नाम शेवाली भटनागर, बूंदी जिले से आंगनबाड़ी कार्यकर्ता।
मैं मोनिका।
तो इसी तरह नई नई अपडेट्स व जानकारी जानने के लिए देखते रहिए हमारे साथ Darshan News, जो है आप सबका अपना विश्वास। व चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करना ना भूलें।